ओम शांति। 23 दिसंबर 2021 की साकार मुरली से Homework. आज रूहानी सतगुरु हम हमें मुक्ति, जीवन मुक्ति देकर सरब की सदगति कर साथ ले जाने आए हैं। आज रूहानी सतगुरु हमें स्मृति दिला रहे हैं, स्वर्ग के लायक बनना है तो इस समय तुम्हें ऊंच पुरुषार्थ करना होगा, क्योंकि स्वर्ग में सभी आत्माएं पुण्य आत्माएं हैं। तो आज हम स्वमान लेंगे, मैं पुण्य आत्मा हूँ, और आज गुण लेंगे पर उपकारी, और चिंतन करेंगे मुक्ति और जीवन मुक्ति की क्या-क्या विशेषताएं होती हैं जो मुझे जीवन में धारण करनी है। और बाबा हमें पर उपकारी बनाता है तो वो उनका भी आज चिंतन करेंगे। पुण्य आत्मा अर्थात पवित्र आत्मा, जो अपनी पवित्रता की शक्ति से जमा किए हुए खजानों से सामने वाली अप्राप्ति वाली आत्मा को प्राप्ति का अनुभव करा दे। तो ये दुनिया कांटों का जंगल है, बाबा फूलों का बगीचा बनाने आए हैं, अर्थात हमें फूल जैसा बनाने आए हैं। तो पुण्य आत्मा बनने के लिए पवित्रता की धारणा चाहिए, पवित्रता की प्रतिज्ञा करनी है, क्योंकि पावन दुनिया में जाना है, पावन दुनिया का मालिक बनना है, तो पवित्रता की धारणा पर आज हम अटेंशन देंगे। उसकी विधि बताई कि तुम योग बल से विश्व का मालिक बनते हो। योग बल अर्थात शक्तिशाली मनसा और श्रेष्ठ कर्म से हम जब दूसरों की सेवा करते हैं और स्व की उन्नति करते हैं तो भविष्य में विश्व का मालिक बन जाते हैं। याद से ही चढ़ती कला होती है, याद से ही आत्मा की खाद निकलती है। तो इसलिए रूहानी याद की यात्रा में रहने का आज हम अभ्यास करेंगे। बाबा ने कहा क्योंकि पवित्र बनने के लिए जैसे हम याद करते हैं तो विकारों का कांटा निकल जाता है, क्योंकि इस समय सबसे बड़ा कांटा है काम विकार का। तो उस विकार को जीतने के लिए जितना हम बाबा की याद में रहेंगे उतना ही सर्व इच्छाओं से, कामनाओं से मुक्त हो जाते हैं, क्योंकि काम विकार है ही किसी के प्रति आकर्षित होना और कोई काम ना होना। तो इसके लिए आज हम विशेष बाबा के साथ रहेंगे और सर्व प्राप्तियों का अनुभव करेंगे।
और दूसरा है दैवी गुण धारण करना। सत्यता के आधार पर ही हमारे कर्मों में दिव्यता आएगी। जब आत्मा में ईश्वरीय गुण होंगे तो कर्मों से हम दूसरों को सुख दे पाएंगे। इसलिए हमारी जो महिमा है सर्वगुण संपन्न, सोलह कला संपूर्ण है। तो ये गुण आज हम सारा दिन चिंतन करते रहेंगे। पर उपकारी बनने के लिए अर्थात अपने अंदर जो पुण्य की पूंजी जमा की है उसके द्वारा अपने बोल द्वारा दूसरों को खुशी देना, कर्मों के द्वारा दूसरों को सुख देना और विरोधी आत्मा को भी पावरफुल दृष्टि से परिवर्तन कर देना, ये पर उपकार हम तब कर पाएंगे अगर हम स्व उपकार करेंगे, अर्थात स्वयं को शक्तिशाली बनाएंगे बाबा की याद से। तो इसी तरह पर उपकारी बाबा कैसे बने? हमें जीवन मुक्ति दी, हमें हमारी सदगति करी, पतित से पावन बनाया, भ्रष्टाचारी से श्रेष्ठाचारी बनाया। इस तरह Aaj ki Murli se पॉइंट निकालेंगे बाबा ने कैसे कैसे साधुओं महात्माओं का भी उद्धार किया और सर्व की सदगति अर्थात परोपकार कैसे किया, वो चिंतन करेंगे, क्योंकि हमें भी बाप समान परोपकारी बनना है। ओम शांति।